नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही एक इतनी मज़ेदार सी चटनी। देखिए, आपने तरह तरह की चटनियाँ खाई होगी, पर मुझे नहीं लगता कि आपने ये चटनी कभी देखी भी होगी या ना ही सुनी होगी। ये चटनी ऐसी चीज़ में से बनी गई है जिस चीज़ को आप हमेशा फेंक देते हैं। देखिए, हम लौकी, अब लौकी का आप सब्जी बनाते हैं पर उसका जो छिलका है वो तो आप डस्टबिन में ही डालते हैं, पर आज हम लौकी के छिलकों की चटनी बनाएंगे। अब आप वीडियो को बंद मत करना, आपको ऐसा लगेगा कि ये तो वेस्ट है, छिलके हम कैसे खा सकते हैं, पर एक बार ट्राई करना। देखिए, लौकी की तो आप सब्जी बनाए, कढ़ी बनाए, वो आपके ऊपर है। उसका हमें चाहिए सिर्फ छिलका। छिलके को फिर से अच्छे से पानी से वॉश कर लेना। उसके बाद गैस को ऑन करके कढ़ाई रख देना और एक चम्मच तेल डाल देना है। जैसे ही गर्म हो जाए तो एक चौथाई चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच जीरा, आधी चम्मच सफ़ेद उड़द दाल और आधी चम्मच चना दाल, कच्ची कच्ची दोनों दालें आपको डालनी है। चुटकी भर हींग और पाँच से छः कड़ी पत्ते। हल्का सा सभी को भून लेना है। उसके बाद इसके अंदर आपको डाल देना है प्याज। तो एक मोटे टुकड़ों में कटा हुआ प्याज और तीन से चार हरी मिर्ची मोटे टुकड़ों में कटी हुई। इसे आपको दो मिनट तक ऐसे ही भूनना है इन सभी चीज़ों के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे भून लिया और ये कुछ इस तरह से हो गए। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ तीन टमाटर कटे हुए। टमाटर एकदम लाल लाल लेना तो काफ़ी अच्छा कलर आएगा चटनी का नेचुरली। देखिए, टमाटर डालने के बाद इसे और दो से तीन मिनट तक ऐसे ही भूनना है और इसे खुला ही खुला ही पकाना, इस तरह से भूनना, इसे ढककर नहीं। देखिए, दो मिनट तक भूनने के बाद अब ये जो लौकी के छिलके हैं ना वो डाल देना है। अच्छे से मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट तक और इसे भूनना है। जितना आप अच्छे से भूनेंगे ना उतनी आपकी चटनी स्वादिष्ट बनेगी। सच बता रही हूँ, एक बार बात मान के देखें और ये छिलकों की चटनी बना के देखें। ये चटनी चावल, रोटी, पराठे, पकौड़े सभी के साथ बढ़िया लगती है। देखिए, तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लिया। अब इन सभी चीज़ों को आपको एक मिक्सर जार में डाल देना है, देखिए इस तरह से। उसके बाद इसके अंदर हमें ऐड करना है स्वाद के अनुसार नमक और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई कप पानी। पानी ज़्यादा मत डालना, एक चौथाई कप काफ़ी है। और इसे ढककर पीस लेना, एकदम अच्छे से पीसना। तो यहाँ पर ये चटनी बनकर तैयार है। सच बता रही हूँ, इसका स्वाद मैं जब बना रही थी तो मुझे भी ऐसा लगा कि मैं बना तो रही हूँ पर कैसा होगा, पर सच्ची में बहुत ही मज़ेदार है। कुछ हम ट्राई करेंगे नया तो, तो आप भी ट्राई करेंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। मैं जब भी अब ये बनाती हूँ ना तो रोटी के साथ या कभी चावल के साथ या फिर कभी पराठों के साथ लेती हूँ, पकौड़ों के साथ भी काफ़ी बढ़िया लगेगी। तो ट्राई करना और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.